Hello everyone, Simon this side. आज हम बात करेंगे कि ExportImport में खुद को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने इसके ऑलरेडी पार्ट वन और पार्ट टू बना चुका हूँ, जिन्होंने वो स्किप कर चुके हैं तो ये इस वीडियो में ओवरऑल आपको सब मिल जाएगा। तो ये एक वो वीडियो है जहाँ पे ExportImport बिजनेस के रिगार्डिंग आप जब भी बायर फाइंड करते हो तो इसमें कौन कौन से स्टेप्स है, एक एक स्टेप के ऊपर सारी वीडियो बना चुका हूँ। तो आज का वीडियो का पॉइंट है कि आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो अपने product के रिगार्डिंग। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सो दैट मैं और वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा ऐसे आपके लिए। देखिए, जब आप एक आपका एक लाइक न्यू कमर हो या तो आपका कुछ थोड़ा सा टाइम हुआ है, तो यूजुअली लोग क्या करते हैं वर्सेस एक एडवांस लेवल का जब आपको डील क्रैक करना है तो उसमें डिफरेंस बताता हूँ, तो आप समझना ये डिटेल वीडियो क्या है। जब भी आप किसी भी बायर के साथ जब अपॉइंटमेंट लेते हो और उससे पर्सनली मिलने जाते हो तो आपको कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे आप जब भी जाओ ऑलवेज कैरी योर लैपटॉप, कि आपको लैपटॉप होना ही चाहिए रादर देन आप अपना फ़ोन शो करो। लैपटॉप में भी क्या होना चाहिए कि आप वीडियोस बनाओ अपने फैक्ट्री का। आप मर्चेंट एक्सपोर्टर हो तो आप अपने मैन्युफैक्चर से वीडियो ले, ले सकते हो। इसके अलावा या तो आप लोडिंग का जो प्रीवियस कंसाइनमेंट आपने export किया, अगर नहीं होगा फिर भी आप उनको रिप्रेजेंट कर सकते हो कि दीज आर द लोडिंग्स के ऐसा होगा वैसा होगा, ताकि उनको समझने के लिए बहुत ईजी हो जाएगी वो चीज़। अपार्ट फ्रॉम दैट आप अपना वर्क फोर्स का वीडियो बना दिखा सकते हो कि कितने लोग काम कर रहे हैं, सारी चीज़ें, या तो मेकिंग प्रोसेस, क्योंकि मैक्सिमम टाइम जब लोग कोई मीटिंग के लिए जाते हैं ना, वो सिर्फ अपना product का ब्राउशर लेके जाते हैं, product कैटलॉग वगैरह सारी चीज़ें, और वर्बली एक्सप्लेन करते हो। तो वर्बली से अच्छा आप विजुअलाइजेशन का दिखा दीजिए कि ये प्रोसेस हमारा product ऐसा होता है, कोई भी कम्युनिटी का हो, उसका प्रोसेस होगा ही होगा। उसके बाद आप सैंपल ले जाना बहुत सारे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ के, अलग अलग कैटेगरीज के, अलग अलग क्वालिटी के, ताकि as per his need he can choose that product. ये तो हो गया बेसिक के लिए। बट आप जब बार बार ये चीज़ें करोगे, लोगों से, इंटरनेशनल लोगों से मिलोगे, तब आपको थोड़ा एक्सपीरियंस आएगा कि उसमें से कितना कन्वर्ट हो रहा है, कितनी मीटिंग सक्सेसफुल जा रही है, आप कहाँ पे लैक कर रहे हो। तो ये जब चीज़ें आपकी इसमें हो चुकी होगी तब नेक्स्ट चीज़ में आते हैं हम एडवांस लेवल के ऊपर कि एडवांस में काम कैसे होता है। तो इसमें ऑलवेज रिमेंबर, सबसे मेन चीज़ है आपके इसमें कि product नॉलेज क्या है आपका। बायर आपको ईच एंड एवरीथिंग, उसका डायमेंशन, उसका वेट, उसका प्राइस, सब सब पूछेगा। तो product knowledge is very important कि उसका कल्टीवेशन कब होता है, ठीक है, किसी चीज़ का। अगर मान लो कि पेरिशेबल आइटम में हो, नॉन पेरिशेबल में आपको पूछ सकता है कि इसका पूरा प्रोसेस क्या है, कौन सी क्वालिटी यूज़ कर रहे हो, क्या फैब्रिकेशन है, या तो क्या इसमें मतलब इंग्रेडिएंट्स है, डिपेंड करता है कि किस product में है। तो product knowledge is very important. इसके बाद आता है प्राइसिंग। प्राइसिंग में क्या काम आपको ध्यान देना है कि सपोज करो आप जेएनपीटी से या तो मुंद्रा से या तो मुंबई गुजरात है, तो india के किसी भी पोर्ट से आप export कर रहे हो, तो आप जिसके साथ भी मिलना, मिलने के लिए जा रहे हो तो ऑलवेज रिमेंबर कि आपको सी एच ए से कोटेशन लेना है कि फ्रॉम india टू वो डेस्टिनेशन कंट्री के लिए कि कितना कॉस्ट आता है, ताकि जब भी आप मीटिंग में बैठो तो आप उसको ऑन द स्पॉट आंसर कर सके हो। मान लो कोई चीज़ हंड्रेड रुपीज़ की है और आपने बोला कि ट्वेंटी रुपीज़ इसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है फॉर एग्जाम्पल, तो आपके दिमाग में आप वो चीज़ें बिठाओ क्लाइंट के साथ कि ये सी आई प्राइस ये है और अगर आपके पोर्ट तक डिस्चार्ज देना है तो एफ ओ बी प्राइस ये होगा, सी आई प्राइस ये है, ताकि उसको पिक्चर क्लियर हो जाए। उसके बाद मेन चीज़ क्या आती है कि आप उसको एजुकेट करो कि आपको import ड्यूटी नहीं लगेगी। अब ये पॉइंट कैसा वैलिड है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम india से किसी किसी कंट्री में ट्रेड एग्रीमेंट्स है, जैसे यूएई के साथ अपना ट्रेड एग्रीमेंट है, आपका अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ ट्रेड एग्रीमेंट है, तो वहाँ पे बायर्स को import ड्यूटी नहीं पे करनी पड़ती है। तो जो बायर होता है, क्या पता शायद वो नया बायर हो, शायद मे बी कि वो नया बायर हो सकता है आपके लिए, उसको इस चीज़ के बारे में नहीं पता होगा, शायद आपको भी नहीं पता होगा। तो आप अपनी ये चीज़ें सी एच ए के साथ डिस्कस कर सकते हो कि import ड्यूटी का मतलब ट्रेड एग्रीमेंट किस किस कंट्री के साथ है, तो उस कंट्री को फोकस कर सकते हो। जब बायर को आप ये चीज़ बताओगे ना कि you even you don't need to pay import duty, तो उसको लगेगा कि हाँ मैं इस कंट्री से ले रहा हूँ तो मुझे इतना प्राइस पड़ रहा है, अगर मैं इनसे लूँगा तो ये चीज़ें रहेगी, बिकॉज आप ऑलरेडी सैंपल दिखा चुके हो वहाँ पे। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, उनको ये बता सकते हो कि आपको सिर्फ कस्टम क्लियरेंस के चार्जेस भरने हैं, वो चीज़ें बताओ। या तो आप अपना पेमेंट टर्म्स वैसे रखो कि आपके होते हैं ना इनको टर्म्स वगैरह कि किस चीज़ में वो करना है, तो आप ये करो कि डीडीपी पे रखो कंसाइनमेंट का, स्मॉल कंसाइनमेंट तो आप उसको वो ऑफर करो। इसके बाद आप छोटे से छोटे डिटेल पे काम करो कि कैसे करना है वो बताता हूँ। अभी सपोज करो आप मीटिंग पे बैठे हो और कोई भी कंसाइनमेंट आपको नया बायर, एक मान लो स्पाइसेस में है या तो लेदर में हो, तो स्पाइसेस का बड़ा ऑर्डर नहीं देगा क्योंकि वो उसका कॉस्ट बहुत हाई साइड पे चला जाता है। तो आप उनको कैसे कन्विंस करोगे, सर मेरा मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी ये है, कोई भी product हो आप एक्स वाई जेड लेदर का product है सपोज करो, तो आप बोलो कि अगर आप हमसे थाउजेंड का लोगे इनिशियल का, आप एक कंट्री मत लो, इनिशियली थाउजेंड पीस से स्टार्ट करो, then it will cost you around somewhere around इतना। अगर आप हमसे पंद्रह सौ लोगे तो इतना कॉस्ट आएगा, दो हज़ार लोगे, पाँच हज़ार पीसेस लोगे, तो जितना वॉल्यूम बढ़ेगा उतना प्राइस में आपको रिबेट, मतलब आप उनको डिस्काउंट दे सकते हो। तो ये चीज़ें बताओ कि एटलीस्ट आप स्टार्ट करो, वो पूछेंगे तो नेगोशिएशन के लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा कि एक हज़ार का अगर पीस भेजते हो तो इतना इतना बॉक्स होता है और इसकी कॉस्ट इतनी पड़ेगी एल सी एल की, पाँच हज़ार होगा तो होगा। तो आप ये चीज़ें प्रिपेयर करके जाओ। उसके बाद ट्रांजिट टाइम कि india से उस पोर्ट तक पहुंचने में एग्जैक्टली कितना टाइम लगेगा, एग्जैक्टली वो चीज़ें पता होनी चाहिए। अपार्ट फ्रॉम द टाइम कि मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी का जो मैंने बताया था आपको, तो एल सी एल कार्गो में सी बी एम का कॉस्ट कितनी, ये चीज़ है। और पैकिंग बताना उसको कि इस इस पैकिंग में हम प्रोवाइड करते हैं and we can do a custom packing as well. तो ये चीज़ें आप जब करोगे ना क्लाइंट के साथ मीटिंग में बैठ के, जो भी पॉइंट बता रहा हूँ इसके ऊपर आप खुद भी एक बार डिस्कस करना, मतलब सोचना आप अपनी टीम के साथ या आप आपके पार्टनर हो गए या तो आप खुद भी पर्सनली सोचो कि और इसके ऊपर क्या हो सकता है, मतलब डिटेल में मैं इसे ऊपर के पॉइंट बताएँ डिटेल में ताकि आपको, बट हर पॉइंट का कुछ मीनिंग है, तो आप जब भी रिप्रेजेंट करो एक एक पॉइंट के ऊपर ध्यान करके उसके ऊपर पूरा फोकस करके फिर चले जाइए, तो आपको चांसेस है कि बायर मिल सकते हैं, उसमें आपकी मीटिंग सक्सेसफुल जा सकती है। ExportImport का मार्केटिंग का specially howtofindbuyer सीखना है तो उसमें मेरे सेशंस होते हैं, आप वो ज्वाइन कर सकते हो। और ExportImport का ट्रेनिंग का सारी चीज़ें का ये WhatsApp पे मेरा नंबर है WhatsApp का जो डिस्क्रिप्शन में है, ये मेरा पर्सनल है, यूजुअली मैं ही अटेंड करता हूँ। तो आप कोई भी क्वेरी है you can give me a call. And thanks for watching this video guys, and stay tuned for the next video. Have a great day guys. Thanks for watching this video guys.